इतनी लाइफ में प्रॉब्लम्स को लेके यदि आप जिएंगे तो आप यकीन मानिए आप मर जाएंगे। इसलिए उतने प्रॉब्लम्स को आपको झेलने से बेहतर है उसके सॉल्यूशन को खोजना। जिंदगी भर रोना एक सॉल्यूशन नहीं है, सॉल्यूशन को खोजना ही एक जिंदगी है। और इसे मैं आपको इस वीडियो के साथ आपको मैं प्रूफ कर दूंगा, क्योंकि आज मैं आपको यह बताऊंगा यदि आपके पास दुनिया का कोई भी स्मार्टफोन है, एंड्रॉयड होना चाहिए, एप्पल नहीं होना चाहिए, तो आप अपने स्मार्टफोन को घर बैठे ही बड़े आराम से मेरी तरह unlock कर पाएंगे। पैसे भी आपके एक रुपए भी अठन्नी भी खर्च नहीं होंगे। दूसरी बात कि आपको इसमें कंप्यूटर भी लेना जरूरत नहीं पड़ेगा, बिना कंप्यूटर के हम ये मेथड करेंगे। और तीसरी बात, जो तीसरी बात है वो ये पूरी तरह से फ्री है, इसे कोई भी बंदा घर बैठे कर सकता है। तो चलो आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को आपके साथ शुरू करते हैं। और यदि आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिएगा। और आपको ये जान के बहुत खुशी होगी, हम यहाँ पे जो मेथड अप्लाई करेंगे उस मेथड से आपके इस हैंडसेट का एक भी फोटो, वीडियो, डॉक्यूमेंट्स, एप्लीकेशन आपका डिलीट नहीं होने वाला है। तो दिल थाम के खुश होके इस मेथड को चलिए सीखते हैं। तो मेरा नाम है अभिषेक सिन्हा और चलिए आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को यहीं पे शुरू करते हैं। यहाँ पे आप जो स्मार्टफोन देख रहे हैं ये जिनका भी है उन्होंने मतलब बहुत मतलब ध्यान से इसके पासवर्ड को चेंज किया था, लेकिन जितना उन्होंने ध्यान दिया था इसके पासवर्ड को बदलने में, उतना ही उन्होंने लापरवाही बरती थी इसके पासवर्ड को याद रखने में कि वो कौन सा पासवर्ड इस्तेमाल कर रहे हैं, जिस कारण से इन्होंने पैटर्न lock को हटा करके यहाँ पे पासवर्ड lock लगा दिया। और हो सकता है आप, आपने पैटर्न lock ही यूज किया हो, लेकिन वो भी आप भूल गए हो। कोई भी lock हो, सब एक ही lock होता है, बस पैटर्न अलग-अलग होते हैं। तो यहाँ पे आपको इसे कैसे यहाँ से हटाना है, रिमूव करना है, अपने पासवर्ड को रीसेट करना है, चलिए अब यहाँ पे स्टेप वाइज सीखते हैं। यहाँ पे आपको नॉर्मली ये, ये जो स्मार्टफोन दिख रहा है ये एक एंड्रॉयड है और इसे आप unlock करने के लिए आपको कुछ इंपॉर्टेंट टूल्स है जो आपको जानने होंगे। कोई भी एंड्रॉयड आता है सिर्फ और सिर्फ google के सपोर्ट से, यानी कि उसमें जितने भी ओएस वर्क करते हैं वो google के द्वारा दिए गए ओएस होते हैं। इसलिए हम यहाँ पे google के ही मेथड को इस्तेमाल करेंगे, google के ऑफलाइन मेथड को। आप यदि ऑनलाइन या फिर सर्विस सेंटर जाके पूछेंगे कि वो कौन से मेथड को इस्तेमाल करते हैं तो वो आपको दो मेथड बताएंगे। पहला है जो यहाँ पे आपको पीसी में सॉफ्टवेयर मिलता है उसके थ्रू, और जो दूसरा मिलता है वो मिलता है google के द्वारा, जिसे कहा जाता है google एफआरपी। तो हम यहाँ पे google एफआरपी के ऑफलाइन मोड का इस्तेमाल करेंगे अपने इस lock हुए स्मार्टफोन को, एंड्रॉयड फोन को unlock करने के लिए। अब यहाँ पे इसे unlock करने के लिए जब हम ऊपर की तरफ इस तरह से स्लाइड करते हैं तो आपको यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन दिखेगा जिसका नाम है इमरजेंसी कॉल। आपको इससे यहाँ पे क्लिक कर देना है। आपके स्मार्टफोन में इमरजेंसी कॉल्स ओनली का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे फ्रेंड्स बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन होता है कि अगला स्टेप क्या लेना है। ध्यान से देखिएगा, यदि आपने बढ़ा के देखा तो मैं भी आपकी मदद नहीं कर पाऊंगा। इसे आपको इस तरह से नीचे की तरफ स्लाइड करना है और इससे आपको वो जो शॉर्टकट से वहाँ पे चले आना है। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा है जिसका नाम है फ्लाइट मोड, आप इसे यहाँ पे ऑन कर देंगे इस तरह से टच करके। इसके बाद आप यहाँ से बैक आ जाएंगे और अब यहाँ पे मैं आपको एक कोड बताऊंगा, उस कोड को यहाँ पे आपको डालना है। और उस कोड में आपको यहाँ पे डालना क्या है, ये जो नंबर्स आप पूरे देख रहे हैं इसे आपको एक एक बार यहाँ टाइप करना है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9। और अब आपको यहाँ पे सिंपली हैज स्टार दबा के जीरो जीरो एंड हैज और स्टार दबा देना है। अब ये कोड क्या है, इस कोड को मैंने इस तरह से इस सीरीज में क्यों लिखा, क्योंकि ये जो कोड है ये इसे कहा जाता है ऑफलाइन मोड का कोड। और आपको इसे डालने के बाद सिर्फ इस नंबर पे आपको यहाँ पे एक बार कॉल करना है। अब जब यहाँ कॉल करेंगे आप, उसके बाद आपको यहाँ पे ओके का जो मैसेज आएगा इसे आपको ओके कर देना है। अब आपका स्मार्टफोन ऑफलाइन मोड में चला गया है, जिसके बाद अब आप यहाँ पे कोई भी अपने टेक्निकल टर्म्स को इस्तेमाल कर सकते हैं। ध्यान से सुनिएगा, यदि आपने मेरी बातों को ध्यान से नहीं सुना तो आप हो सकता है मेरी बातों को समझ नहीं पाएंगे, इस मेथड में बताए गए स्टेप्स को आप सीख नहीं पाएंगे। तो यदि पॉसिबल हो तो आप हेडफोन लगा लें तो बेटर रहेगा, क्योंकि आप उसे ध्यान से सुन पाएंगे कॉन्सेंट्रेट होकर के। अब यहाँ पे ये जो हमने वर्क कर लिया, इसे अब यहाँ से हमें हटाना है। इसे हम यहाँ से हटा देंगे क्योंकि हमारा जो स्मार्टफोन है वो अब ऑफलाइन मोड में वर्क कर रहा है। अब हमें यहाँ पे इस्तेमाल करना होगा मास्टर अनलॉकिंग मोड का, जिसके लिए हमें यहाँ पे एक कोड को ओपन करना होगा और वो कोड आप यहाँ क्लियरली देख सकते हैं, स्टार हैश एट नाइन नाइन और हैश। और फ्रेंड्स यहाँ हम आपके सामने जैसे ही हैश को क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं हमारे इस हैंडसेट में इंजीनियर मोड नाम का जो ऑप्शन है वो यहाँ पे चलाएगा। इस बात को आपको गारंटी के साथ इंश्योर कर लेना है कि आपके स्मार्टफोन का एयरप्लेन मोड या फिर फ्लाइट मोड यहाँ पे ऑन होना चाहिए, वरना ये वर्क नहीं करता है। अब यहाँ पे इसके बाद आपको करना क्या है, नीचे में आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा जिसका आपको नाम मिलेगा मैनुअल टेस्ट, आप इसे यहाँ पे क्लिक करके ओपन कर लेंगे। अब इसके बाद जैसे ही आप इस कोड को यहाँ पे आ, मतलब इस पेज को आप यहाँ खोलते हो तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन ऐसे देख, देखने को मिलेंगे। इसे आपको अगले पेज पे इस तरह से चले जाना है। अब यहाँ पे आपको करना क्या है फ्रेंड्स कि यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन जो, जो आपको दिख रहे हैं इसमें आपको कुछ ऑप्शंस ऐसे भी हैं जिसको आपको खोजना है। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं sensor self test and calibration, इसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखेंगे जो कि यहाँ पे नॉट स्टार्टेड मोड में है। तो आपको करना क्या है, इन दोनों को टच करना है जब तक कि यह स्टार्ट नहीं होगा आपका आगे का प्रोसेस यहाँ पे शुरू नहीं होगा। दोनों को स्टार्ट कीजिए और जैसे ही यहाँ पे एक भी आपको पास दिख जाए समझिए कि आपका काम हो गया। यदि पास नहीं दिख रहा है तो बैक आइए और यहाँ पे आप चले जाइए ऊपर में जहाँ पे दिख रहा है फिंगरप्रिंट टेस्ट, इसे क्लिक कीजिए। और अब आप यहाँ पे ऑटो टेस्ट भी देख रहे होंगे आप सबसे ऊपर में, इसे आप सेलेक्ट करके ओपन कर लीजिए। यहाँ पे आपको यदि पास दिख रहा है इसका मतलब कि आपका स्मार्टफोन का जो सेंसर है फिंगरप्रिंट का वो यहाँ पे काम कर रहा है, वो खराब नहीं हुआ। इसका मतलब आप ये जो सॉफ्टवेयर है इसके थ्रू आपने ये पता लगाया कि आपके हैंडसेट में कोई ऐसा प्रॉब्लम है नहीं, कुछ भी सामान बदलने की जरूरत नहीं है। अब आप इसे बैक कीजिए, फिर से बैक कीजिए और वापस से आ जाइए आप sensor self test and calibration में, इसे आप क्लिक कीजिए और यहाँ पे फिर से दोनों को स्टार्ट कीजिए। और इस बार जब तक आपको पास नहीं दिखता है आप इसे स्टार्ट करते रहिएगा, आपको जब तक वो पास का मैसेज नहीं दिखेगा आप इसे यहाँ पे आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तो आपको इस तरह से क्लिक करते रहना है जब तक कि आपको पास न दिख जाए, और जैसे ही आपको पास दिख जाएगा हम अगले स्टेप की तरफ आपको लेके चलेंगे। थोड़ा सा आपको यहाँ पे टाइम टेकन वाला वर्क है क्योंकि आपका मोबाइल lock है और वो ऐसे भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम करता है। जब भी किसी का स्मार्टफोन lock हो जाता है तो समझो कि उसकी ज़िंदगी lock हो गई। तो इस तरह से मैं समझ सकता हूँ प्रॉब्लम आपको होगा। और जब तक आपको यहाँ पे पास नहीं दिखता आप यहाँ पे कुछ भी नहीं कर सकते। और जब तक कि मान लेते हैं कि आप एक, एक काम और कर सकते हैं, इसे पास लाने के लिए बैक करिए, नीचे आइए जहां पे आपको दिखेगा जी सेंसर और जायरोस्कोप, आपको यहाँ पे जायरोस्कोप को क्लिक करना है और यहाँ पे इसके सेल्फ टेस्ट को आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे क्या होगा, एक्स वाई जेड के जो सेंसर्स हैं उन्हें आपको यहाँ पे सिंक्रोनाइज करने के लिए स्टार्ट करना है। तो आप इसे स्टार्ट कर, आप जैसे ही यहाँ बटन दबाएंगे यहाँ टेस्टिंग स्टार्ट हो जाएगी और यहाँ पे ये फेल का मैसेज आ जाएगा। फिर से आप स्टार्ट के बटन को दबाएंगे तो फिर भी आपको यहाँ पे फेल ही देखने को मिलेगा। तो बैक आइए और यहाँ पे आप ग्राफ को क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पे आपस में एक्स वाई जेड के जो सेंसर्स है सिंक्रोनाइजिंग मोड पे चले आएंगे। आप देख सकते हैं थोड़ा सा आपको फोन को इस तरह से आपको हिलाना है ताकि यहाँ पे ये जो कर्व लाइन है वो आपको दिख जाए। इसका मतलब आपके सेंसर्स भी सारे काम कर रहे हैं। अब यहां से बैक आना है, फिर से बैक आना है और वापस से आपको चले जाना है sensor self test and calibration में और इसे आपको फिर से यहाँ पे स्टार्ट करना है। और जब तक पास न दिखे आपको ये प्रोसेस यहाँ पे करते रहना है। तो आप यहाँ पे इस तरह से आपको जब तक कि पास नहीं दिखेगा फ्रेंड्स आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे जब तक कि आपको यहाँ पे ये काम सक्सेसफुल। और इस बार देख सकते हैं आप हमारा एक टेस्ट मैसेज पास आ चुका है। तो इसीलिए मैंने कहा था जब तक कि पास ना आए कम से कम एक भी आपको आगे नहीं जाना है। अब यहां से हमारा जबकि पास आ चुका है तो अब समझिए आपका मोबाइल unlock हो जाएगा। बैक आइए, अब चलिए आप लास्ट वाले ऑप्शन पे जो कि है अदर का पेज। अब अदर वाले पेज पे फ्रेंड्स आपको यहाँ पे तीन काम करने हैं। पहला काम आपको ये करना है कि यहाँ पे आपको नंबर दो पे दिख रहा होगा read write important lock test, इसे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे आपको जो कंफर्म करने को कहा जा रहा है इसे आप पहली बार में कैंसिल कर दीजिए। दूसरी बार फिर से क्लिक कीजिए, लेकिन दूसरी बार में आप इसे ओके कर दीजिएगा तो आपको यहाँ पे रॉन्ग पासवर्ड का जो डिटेक्शन है मिल जाएगा, यानी कि आपका जो पासवर्ड है वो यहाँ पे रीसेट मोड पे चला गया है। अब यहाँ पे आपको एक काम और करना है, वो है डेटाबेस वर्जन को आपको यहाँ पे नाइन टाइम क्लिक करना है। तो चलिए इसे क्लिक करते हैं, one two three four five six seven eight nine, और उसके बाद आप यहाँ पे रीडिंग रीसेट कंप्लीट इंडिकेटर को क्लिक कर देंगे और यहाँ पे जैसे ही आपको पास दिखे वो सही आप यहाँ पे होम बटन को क्लिक कर दीजिएगा और आप देख सकते हैं आपका यह स्मार्टफोन सक्सेसफुली यहाँ पे घर बैठे unlock हो चुका है, वो भी बिना पैसे खर्च किए, बिना कंप्यूटर के। यदि आपका मोबाइल unlock नहीं हो रहा है इतना करने के बाद भी, तो आप उस केस में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए ज्वाइन कर सकते हैं और आप हमें जैसे ही ज्वाइन करेंगे हमारी टीम की तरफ से आपको एक व्हाट्सएप पे वीडियो कॉल चला जाएगा और उस वीडियो कॉल के हेल्प से हमारी टीम आपके हैंडसेट को गारंटी के साथ पांच मिनट के अंदर unlock करके दे देगी। तो आप एक बार हमारे इस चैनल को ज्वाइन करके ट्राई जरूर कीजिएगा अपने हैंडसेट को unlock करवाने के लिए।